सिर्फ 100 gram maida से 15 मिनट में बनाएं इंस्टेंट कुरकुरी रस भरी जलेबियाँ। आज मैं आपके लिए एकदम सिंपल रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसमें हम इसका परफेक्ट घोल बनाना, चाशनी बनाना सीखेंगे, ताकि आप भी हलवाई जैसी जलेबियाँ घर पे बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की बनती है। सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी। इसके लिए मैं एक बर्तन में 300 ग्राम के करीब चीनी ले लूँगी और इसमें हम डालेंगे 200 ml के करीब पानी। तो चाशनी बनाना भी जलेबी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। यदि आपकी चाशनी परफेक्ट बन गई तो आपकी जलेबियाँ लंबे समय तक कुरकुरी बनी रहती हैं। अब हम यहाँ पे हाई फ्लेम पर चीनी को पिघला लेंगे और चीनी पिघलते ही हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे करीब सात मिनट के लिए हम पकने देंगे। ऐसा करने से चाशनी एकदम परफेक्टली कंसिस्टेंसी में आ जाती है। जो जलेबी की चाशनी होती है ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी होती है, ना ही बहुत ज़्यादा पतली होती है, ना ही किसी तार की होती है। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। इसमें मैंने फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर और कलर के लिए मैंने red orange food colour डाल दिया है। आप यदि बिल्कुल इसे इस कलर को स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अभी दे, आप देख सकते हैं हमारी चाशनी बन चुकी है। यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और इसे साइड में रखेंगे। ठंडी होने के बाद भी चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी होती है। गैस पर मैंने यहाँ पे लो फ्लेम पर घी को गर्म करने रख दिया है। फ्लैट बर्तन में इस तरह से एक इंच से कम हम यहाँ पे घी लेंगे और इसे गर्म होने के लिए साइड में रख देंगे और तब तक हम यहाँ पे जलेबी का बैटर बनाएंगे। इसके लिए एक कप यानी करीब 100 ग्राम के करीब हम मैदा ले लेंगे। मैंने कटोरी से ही इसे नापा है और साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे वन टेबलस्पून बेसन और हम यहाँ पर इसमें red orange food colour डालेंगे क्योंकि हलवाई वाली हम जलेबी बना रहे हैं तो इसे एकदम परफेक्ट कलर आता है। यदि आप ना डालना चाहें तो स्किप कर दीजिए। अब धीरे धीरे इसमें हम पानी डालेंगे और इसका एक गाढ़ा बैटर बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर इतना पानी डालेंगे कि इसका एक गाढ़ा सा बैटर यानी ये कलेक्ट हो जाए और इसमें कोई भी लंप ना रहे। जलेबी के बैटर में बिल्कुल भी लंप नहीं होनी चाहिए, तभी एकदम परफेक्टली स्मूथ कंसिस्टेंसी से वो पाइप आउट होती है और जलेबी का परफेक्ट शेप आता है। तो इस तरह से देखिए अभी हमें यहाँ पर इस तरह से हाथों से ही इसे मिक्स करना है और इसके सारे लम्प्स को निकाल देना है। मैंने यहाँ इस जो कप में पानी लिया है वो 200 ml पानी लिया है नाप के ही, ताकि आप एकदम परफेक्ट जलेबी बना सकें। अभी हमें हाथ से इस तरह से इसे बीट कर लेना है और इसमें थोड़ी सी एयर डालनी है क्योंकि instant jalebi है और इसमें हम इस खमीर या फर्मेंटेशन नहीं कर रहे हैं, तो इस तरह से आपको इसे बीट करना ज़रूरी है। सिर्फ दो मिनट लगते हैं इस तरह से बैटर को बनाने में। और इस 100 ग्राम जलेबी से मैदा से आप ढेर सारी जलेबियाँ बना सकते हैं, करीब पाँच से छः लोग इसे आराम से खा सकते हैं। तो आप यहाँ पे बैटर देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा फूड कलर और डाला था और इस तरह का हमारा कंसिस्टेंसी का बैटर होना चाहिए, तभी हमारी जलेबियाँ एकदम परफेक्ट बनेंगी। और इस बैटर को हमेशा हाथ से ही बनाएं। हाथ अच्छे से क्लीन करने के बाद में आपका ये बैटर एकदम परफेक्ट बन जाएगा। तो देखिए एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ चुकी है और 200 ml में मेरे को करीब ये वन टेबल स्पून के करीब पानी बचा है, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। अब मैं यहाँ पे इसको इंस्टेंट बनाने के लिए, फुलाने के लिए यहाँ पे वन फोर टी स्पून के करीब Eno डाल रही हूँ। तो Eno की मात्रा, Eno आप इसमें तभी डाल लें जब आपको जलेबी को फ्राई करना हो, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Eno डालने से जो फर्मेंटेशन वाली हमारी कमी होती है वह पूरी हो जाती है। तो इस तरह से हमारा jalebi का बैटर परफेक्टली हो गया है। अब आपके पास में जिस तरह का भी कोई प्लास्टिक बैग हो, जैसे कि मेरे पास ये जिपलॉक बैग है, तो आप इसमें भर कर भी आप ये जलेबियाँ बना सकते हैं। इसका कॉर्नर जो है उसे कट कर लीजिए और जलेबियाँ आपकी बन जाएगी। बस जो ये प्लास्टिक है थोड़ा अच्छा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। आप दूध का बैग भी ले सकते हैं खाली वाला, और साथ ही इस तरह से ये केक डेकोरेट करने की पाइपिंग बैग्स आते हैं। मैं इन्हीं में jalebi बनाना प्रेफर करती हूँ क्योंकि बहुत अच्छे से ये भर जाता है और इसे होल्ड करना ईजी रहता है। इसे मैं ग्लास में इस तरह से डाल दूँगी और तैयार की जो jalebi का बैटर है करीब वन फोर्थ हम यहाँ पे इसमें डालेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा ना भरें, नहीं तो इसे पकड़ने में दिक्कत हो सकती है। तो इस तरह से हमने jalebi के लिए कोन में डाल दिया है और इसके बाद में हम यहाँ पर इसे नीचे से कट कर लेंगे और उसके ऊपर मैं यहाँ पे इस तरह से पिन लगा के इसे सील कर लूँगी ताकि बैटर बाहर ना निकले। तो अब मैंने यहाँ पे घी को गर्म कर लिया है। लो फ्लेम पर घी गर्म करें और जब आपको हाथ में इसकी स्टीम आने लगे तब आप इसे फ्राई करना स्टार्ट कर दें। तो इस तरह से आप जलेबियों को पाइप आउट करेंगे राउंड राउंड शेप में, तो आपकी जलेबियाँ एक या दो इस तरह से अच्छी नहीं बनेंगी, बाद में आपके अच्छे बनने लग जाएंगे। और आप देख रहे हैं jalebi घी में डालते ही फूल रही है। बस हमें इसी तरह का परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए और टेम्परेचर चाहिए। तो टेम्परेचर का भी आप ज़रूर ध्यान रखें। यदि ये घी ठंडा होगा, तेल ठंडा होगा तो ये हमारी जलेबियाँ एकदम फ्लैट बनेंगी। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और उन्हें डालने के बाद तुरंत आप पलट दें और करीब दो मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप इन्हें टच करके देख सकते हैं, एकदम कुरकुरी हो जानी चाहिए पर ये जलनी नहीं चाहिए, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। और इस तरह से हम यहाँ पर इसका एक्स्ट्रा जो भी इसमें अंदर घी रख भरा हुआ है उसे दबा के इस तरह से निकाल लेंगे। और अब तक हमारी जो चाशनी है वह थोड़ी ठंडी हो चुकी होगी, यानी ल्यूकवार्म। आप उसमें फिंगर डाल के टच करेंगे तो आपको वो टेम्परेचर सहन कर रहा होगा। उसी समय आपको ये गर्मा गर्म जलेबियाँ इसमें डाल देनी है और डाल के 10 से 15 सेकंड ही आपको इसमें रखना है। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। बस डालते ही आप देख रहे हैं jalebi ने रस सोख कर लिया है, चाशनी डाल अंदर चली गई है। आपको देखने से ही यहाँ पे पता चल जाएगा कि jalebi में हल्की सी चमक आ गई है और ट्रांसपेरेंसी जो थी वो ख़त्म हो गई है और अंदर आपको jalebi के अंदर चाशनी भरी हुई दिख रही होगी। तो इस तरह से jalebi चाशनी चाशनी सोख कर ली है, इसे तुरंत बाहर निकालें और किसी प्लेट में इसे निकाल लें। आप चाहें तो यहाँ पर एक जाली वाली प्लेट रख सकते हैं ताकि एक्स्ट्रा चाशनी इसमें से निकल जाए। तो इसी तरह से सारी jalebi को फ्राई करेंगे, jalebi में सोक करेंगे और इसे हम इस तरह से गर्मा गर्म सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की लगती है। मेरे घर में मिठाई के रूप में जब भी कुछ इंस्टेंट खाना होता है तो मैं jalebi ही बनाती हूँ। बहुत ही बढ़िया कुरकुरी बनी है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, इसके अंदर कितना रस भरा हुआ है। तो परफेक्ट बैटर, परफेक्ट चाशनी और परफेक्ट टेम्परेचर पर आप इसे फ्राई करेंगे तो आपकी चाशनी भी इसी तरह की halwai जैसी ही बनेगी। तो इन छोटे छोटे टिप्स को ज़रूर आजमाइएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह की halwai style रेसिपीज़ आपको और कौन सी चाहिए हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मैं आपके लिए रेसिपी लाने की ज़रूर कोशिश करूँगी। तो इस तरह से घर का बना खाएँ, घर पे ही मज़े करें।
तो बाकी मैं अब आपको बताती हूँ कि 100 ग्राम मैदा से कितनी jalebi बनी है। पहले मैंने यहाँ पर इसका प्लेट का वज़न कम कर लिया है ताकि आपको एकदम परफेक्ट नाप की जलेबियाँ मिले। तो आप देख सकते हैं 425 ग्राम के करीब हमें जलेबियाँ मिल चुकी हैं। कुछ दो तीन पीस में हम खा चुके हैं। तो करीब साढ़े चार सौ ग्राम मुझे यहाँ पे jalebi मिलकर तैयार हुई है। आप इसे ज़रूर बनाएं। बची हुई चाशनी को किस तरह से यूज़ किया जाता है, यदि इसका वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट्स में लिखें। Thank you.